पहले तो हम दर्शन कर लेते हैं। हम लोग भी स्कूल टाइम में आते थे यहाँ पे। यहाँ तो पार्टी चल रही है। स्मृति वन सरगुजा, इस जगह को गंदा कर रहे हैं। पिलखा पहाड़, यहाँ से भी व्यू बन जा रहा है। हेलो दोस्तों, हाई फाइव, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल अनवील the adventure में। तो आज हम आए हैं एक ऐसी जगह में जो कि ambikapur के काफ़ी नज़दीक है और प्राकृतिक सौंदर्य यहाँ का बहुत ही अच्छा माना जाता है। और हम लोग स्कूल टाइम में भी यहाँ पे बहुत बार आए हैं साइकिल वगैरह से। तो आपको यहाँ की सारी चीज़ें दिखाएंगे हम एक एक करके और आपको बताएंगे इस जगह के बारे में सब कुछ। तो चलिए let's unveil the adventure. तो अभी हम लोग हैं साणबाड़ में, जो कि Lakhanpur road में पड़ता है और ये बिलासपुर चौक से करीब तीन से चार किलोमीटर होगा। और हम लोग यहाँ पे कई सारी चीज़ें देखने आए हैं। अभी हम लोग हैं माता वनेश्वरी देवी के मंदिर में, जो कि काफ़ी सुंदर जगह है। तो अगर आप यहाँ आते हैं तो सबसे पहले मंदिर आएँ और यहाँ पे ज़रूर माता जी के दर्शन करें। इसके बाद फिर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको हम एक एक करके बताएंगे अभी। तो अभी हम लोग हैं माता जी के परिसर में, जो कि बहुत सुंदर है देखने में और आसपास का एरिया भी पेड़ पौधों से भरा हुआ है और यहाँ पे कई तरह के पक्षी वगैरह भी आते जाते रहते हैं। और एक दो मंदिर और भी हैं यहाँ पे। तो सब कुछ हम आपको धीरे धीरे एक एक करके दिखाएंगे। तो पहले तो हम दर्शन कर लेते हैं, दर्शन करने के बाद फिर और जगह जाएंगे। ये महादेव जी का मंदिर है, ये राधे श्याम जी का मंदिर है यहाँ पे, और ये माता रानी का मंदिर है। जय गुरुदेव भैया।
आप मंदिर परिसर देख सकते हैं, काफ़ी सुंदर है ये मंदिर परिसर। और यहाँ पे राधे कृष्ण जी का मंदिर है, दुर्गा माता का मंदिर है, शिव जी का मंदिर है, माता रानी जी का मंदिर है। ये कई मंदिर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे साणबार में। तो अगर आप यहाँ आते हैं तो मंदिर ज़रूर आएँ और दर्शन करें। और इसके अलावा एक दो जगह और जो कि काफ़ी पॉपुलर है यहाँ पे, वो भी हम जाके देखते हैं। और यहाँ का जो परिसर है वो बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पे आप चाहें तो आके अपनी फैमिली वगैरह के साथ बैठ भी सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा आपको यहाँ पे। और यहाँ पे कबूतरों का पूरा झुंड है, तो अगर आप दाना वगैरह लेके आते हैं तो इन्हें ज़रूर खिलाएं। काफ़ी सारे कबूतर यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, बैठे हुए हैं। तो साणबाड़ में एक और जगह है जो कि स्मृति वन नाम से भी जानी जाती है। और एक समय था जब ये गार्डन खुला हुआ था और बहुत सारे लोग आते भी थे यहाँ पे, लेकिन पता नहीं किस कारणवश अब ये बंद हो गया है। और अंदर का जो दृश्य है इसका बहुत ही सुंदर है। चट्टाने वगैरह हैं जहाँ लोग फ़ोटो वगैरह भी खिंचवाते थे। हम लोग भी स्कूल टाइम में आते थे यहाँ पे, तो फ़ोटो वगैरह अभी भी है हम लोग के पास। और अभी पता नहीं किस व, क्या वजह है कि बंद हो गया है, तीन चार साल से ज़्यादा ही हो गए होंगे, तो अभी कोई नहीं जाता है यहाँ पे। नहीं तो ये भी एक अच्छी जगह है ambikapur में जहाँ पे लोग आ सकते हैं, जैसे कि संजय पार्क वगैरह है, ठीक वैसे ही इस जगह को भी आप मान सकते हो। उतने पेड़ पौधे तो नहीं होंगे, लेकिन फिर भी अगर इस जगह को अच्छा से अगर देख रेख किया जाए तो काफ़ी बहुत ही मतलब अच्छी जगह बन सकती है। तो अभी तो गेट खुला हुआ है और हम बस देख के आते हैं अंदर तक कि कैसा है व्यू अभी के समय में, और आप सभी को भी दिखाते हैं। तो हमसे जुड़े रहिए, साथ में रहिएगा।
अरे यहाँ तो पार्टी चल रही है।
और हमारी पार्टी हो रही है।
चुके हैं स्मृति वन में, और रास्ता वैसे तो दो चार लोग आते जाते रहते हैं यहाँ पे, लेकिन उतना अब डेवलप नहीं रह गया ये एरिया। चारों तरफ पेड़ वगैरह हैं और झूले वगैरह भी नहीं दिखते हैं अभी के समय में। और जिस चट्टान की बात कर रहे थे वो चट्टान ये है जहाँ पे हम लोग पहले आया करते थे। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर चट्टान है ये। स्मृति वन सरगुजा अभी भी लिखा हुआ है यहाँ पे। और यहीं पे हम लोग पहले आया करते थे। और इधर भी बाउंड्री वगैरह लग लग चुकी है। ये जो जगह है ये अब चारों तरफ पेड़ पौधों से भरी हुई है और जो बिल्डिंग वगैरह भी हैं वो भी अब पुरानी हो चुकी हैं, उतना मरम्मत वगैरह की ज़रूरत है। हो सकता है आने वाले समय में ये फिर गार्डन खुल जाए, तो हम सभी उम्मीद करते हैं कि जल्दी खुले। तो हम लोग आ चुके हैं मेन स्पॉट में, जो कि साणबाड़ का मेन स्पॉट माना जाता है। और यहाँ से आपको चारों तरफ का व्यू बहुत ही सुंदर दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे पहाड़ भी हैं, पेड़ भी हैं, चट्टानें भी हैं, सारी चीज़ें हैं। और आज मौसम भी बहुत अच्छा किया है, क्योंकि कल बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी यहाँ पे ambikapur में, तो आज मौसम भी बहुत अच्छा किया हुआ है और मौसम में काफ़ी ठंडक है, तो आज घूमने में भी अच्छा लग रहा है। और आपको आसपास का व्यू भी दिखाते हैं।
ये जो पहाड़ है ये पिलखा पहाड़ है आगे में, और कई सारी चट्टानें भी हैं और इधर कई सारे पेड़ भी हैं, बादल भी आज हुआ है। काफ़ी अच्छा सौंदर्य है इस जगह का। और आगे एक छोटा सा डैम भी है, कोशिश करेंगे कि उसको भी दिखाने की आपको कोशिश करें हम। तो अगर आपको पिकनिक वगैरह मनाना है तो ये ambikapur से सिर्फ पाँच किलोमीटर की दूरी पे है, केशवपुर के पास पड़ेगा। तो आप यहाँ पे आ सकते हो। तो यहाँ पिकनिक वगैरह मनाना हो, टिकटॉक वीडियो जो बनाना चाहते हो, इंस्टाग्राम रील्स वगैरह जिनको शौक हो वो ये कर सकते हैं अगर इस जगह पे करना चाहें। इसके अलावा पिकनिक वगैरह, फोटोग्राफी वगैरह, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो जसपुर वगैरह, बलरामपुर, सूरजपुर से भी आते होंगे, तो शायद अगर उनको घूमना हो तो इस जगह पे आ सकते हैं, अच्छी जगह है। तो आपका कोई दोस्त यार है तो आप उसके साथ ये वीडियो शेयर कर सकते हो ताकि उसको भी नॉलेज हो जाए इस जगह की कि ये जगह भी है ambikapur में जहाँ पे घूमना चाहिए। तो कल हमने पुटू के ऊपर भी एक ब्लॉग बनाया था, तो उस ब्लॉग को भी ज़रूर चेक करें आप समय निकाल के। और इस जगह पे अगर अभी तक नहीं आए हैं तो ज़रूर आएँ, और अगर आ चुके हैं अपने दोस्तों को सजेस्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो ज़रूर उनके साथ शेयर करें। और इस जगह पे हम लोग थोड़ी देर बैठेंगे और इसके बाद फिर हम जाएंगे। यहाँ एक पास ही में डैम है जो कि शायद ही बहुत कम लोग जानते होंगे, छोटा सा ही डैम है, ज़्यादा बड़ा डैम नहीं है। तो वहाँ जाते हैं, फिर वहाँ का भी आपको व्यू दिखाते हैं कि किस प्रकार का व्यू है। तो जगह की खूबसूरती को तो आपने देख ही लिया है, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि सुधारने की ज़रूरत है, जो कि सरकार को नहीं बल्कि हमको ही सुधारने की ज़रूरत है। जैसे कि यहाँ पे आप आते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें आपको दिखेंगी जो शायद आपको सही नहीं लगेंगी। जैसे कि यहाँ पे बोतल वगैरह लोग बियर वगैरह की फोड़ फोड़ के चले जाते हैं, तो ये अगर किसी के पाँव में लग जाए तो आसानी से खून निकल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही गलत हैं, तो ये सब चीज़ों को हम ही को सुधारना है। तो अगर आप आते हो यहाँ पे जो करना है करो, लेकिन ये बॉटल वगैरह अगर फोड़ते हो तो ये फिर सही नहीं है। एक तो पीना भी सही नहीं है, आप इस जगह को आते हैं एंजॉय कर रहे हो, लेकिन अगर ऐसे आप फोड़ फोड़ के जाओगे तो ये बहुत ही ज़्यादा रिस्कफुल हो सकता है लोगों के लिए, पाँव में आसानी से लग जाएगा। बहुत छोटे छोटे कांच हैं और ये चारों तरफ फैले हुए हैं, ये नहीं कि एक जगह में होगा। आप यहाँ भी देख सकते हो, यहाँ भी देख सकते हो, चारों तरफ ये फैले हुए हैं।
तो ये सब जो इतनी सुंदर सुंदर जगह हैं उनको गंदा ना करें आप, बल्कि कैरी बैग साथ में लाएं और कुछ भी लेस, कुरकुरे, बिसलरी बॉटल है वो सबको भर के ले जाएं ताकि ये जगह साफ़ सुथरी रहे। ये चारों तरफ ऐसी बॉटल वगैरह फोड़ फोड़ के रखी हुई हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि लोग किस प्रकार से इस जगह को गंदा कर रहे हैं। तो ये सब ना ही करें और ज़्यादा से ज़्यादा साफ़ सफाई का ध्यान रखें। ये देखिए इतने बड़े बड़े कांच के टुकड़े हैं यहाँ पे। लोग घूमने भी आएंगे तो ऐसा देखेंगे तो दोबारा शायद ही आएँ। ये हम सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर आप ऐसा कुछ करते हो तो बॉटल वगैरह ना फोड़ो और जितने भी कचड़े वगैरह होते हैं, पानी की बॉटल, वो सबको आप अपने कैरी बैग में ही वापस लेके जाओ या एक जगह पे रख दो जहाँ पे कोई गरीब आए तो वो प्लास्टिक बीन के कुछ कमा सके। क्योंकि ऐसे अगर कांच वगैरह के टुकड़े पड़े रहेंगे तो किसी के भी पाँव में आसानी से घुस सकते हैं। तो सारी चीज़ों का ध्यान हम सभी को रखना है क्योंकि ये जगह बहुत खूबसूरत है और इस खूबसूरत जगह को खूबसूरत बनाए रखें, ना कि इसे गंदा करें। तो अब साणबाड़ में सारी चीज़ें जो आपको देखनी थी आपने देख ली और आगे में अब एक डैम भी है जहाँ पे हम जाएंगे और उसे भी आपको दिखाएंगे कि वो कैसा है डैम और आपको वहाँ जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। तो चलिए फिर वहाँ चलते हैं। तो हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे जो डैम है साणबाड़ के पास, वहाँ पे है। बहुत बड़ा डैम नहीं है लेकिन देखने में काफ़ी सुंदर है। तो अगर आप घूमना चाहते हैं तो यहाँ भी ज़रूर आ जाएं। रास्ता भी हम लोग ने बताने का कोशिश किया है वीडियो के माध्यम से ताकि आप थोड़ा सा समझ जाएं कि कहाँ से रास्ता इसका कटता है और आप इसकी खूबसूरती को भी देख सकते हैं। चिल्का पहाड़ यहाँ से भी व्यू बन जा रहा है।
तो अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देख ही लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आप नए हैं तो। और हम इसी प्रकार से नई नई जगह आपको दिखाते रहेंगे और फिर मिलते हैं किसी और ब्लॉग में किसी नई जगह के साथ। तब तक के लिए अलविदा।